हम आज बात कर रहे हैं इस बुक की गोप्रो और इसको लिखा है एरिक वोरी साहब ने ये बुक का या एरिक वोरी साहब का जो और रिलेसंशिप है ये हैं नेट्विक मार्केटिंग इंड़स्ट्री से एरिक वोरी साहब ने अपनी लाइफ में बहुत जल्दी ही ये जर्नी शुरू कर दी ठी नेट्वक मार्केटिंग की और काफी सकसफुल रहे पहले बहुत अरचनयाई पर काफी सकसफुल रहे इस ज पूरा चाहनते हैं अब आगे बढ़ने से पहले मेरी आप से कुछ रिक्वेष्ट हैं एक आप ये वीडियो पूरा सुनें दूसे इस वीडियो को आप लाइक करें या डिसलाइक करें कमेंट्स में जरूर से लिखी के आपको जो वीडियो है या मेरा चैनल है इसका एक ही उदेश्य है कि मैं entrepreneurship के बारे में या business के बारे में mindset के बारे में जो help करे business को या entrepreneurship को उसके बारे में काम करूं बताओं और share करूं लोगों से सो मेरी आप से ये request है कि आप भी मेरे काम को support करें और इसको आप आगे share करें ताकि हम सब जो like minded लोग हैं इंका एक अच्छा सा network बने तो चलो हम बात करते हैं इस book की एरिक वरी साहब ने introduction में ये का कि network marketing क्यों ज़रूरी है network marketing इसके लिए ज़रूरी है कि existing पैसे कमाने के तरीके जो है या job कर लो या खुद का business कर लो या आप sales का काम करो independently या किसी job के थो या आप एक investor हो जो पैसा लगाता है और उसके उपर से return कमाता है इन सब की limitations है कोई पैसे के तौर पे limitations है कोई job satisfaction के तौर पे limited limitations है खुद का काम करने के बाद भी एक संतुष्टी नहीं मिलती stress होता है tension लेके चलते हैं लोग तो कहीं न कहीं एक टाइम आता है जब इंसान सोचता है अब आगे क्या तो वही time के point पे रहकर के साहाब ने ये book लिखी है साहाब का मानना है कि network marketing जो एक career है जो industry है जो business opportunity है वो बहुत ही बढ़िया है बहुत ही सुलजी हुई है और व्यवस्तेत है तो चलो हम इस book की summary शेर करता हूँ मैं आपसे बताता हूँ कि इसमें book क्या कहा है साहाब ने शुरू में साहाब कहते हैं कि network marketer जो होते हैं वो तीन तरीके के होते हैं एक होता है poser जो नया नवेला है जिसमें जोश बहुत है जिसको quick profit कमाना है profit लेकर के धन्वान बन जाना है पर जिसको time और effort नहीं डालना है दूसरे जो next level का है उसको कहते है mature के पास talent भी है एक will भी है कि मुझे करना है पर commitment नहीं है और तीसरे जो है वो है professional जिसके पास talent है will है और जो totally commitment दे के चलता है कि भाई मैं अपना best दे दूँगा इस काम के लिए और इसको मैं result लेके आऊँगा ठीक है आगे शाहब ने साथ skills बताएं है सबसे पहला skill है prospects ढूनना अब prospects ढूनने के लिए साथ कहते हैं कि पहले अपना अपनी जानकरी में जितने लोग हैं इनके बारे में आप इनकी list बना लो फिर वो जो लोग हैं जिनकी list में नाम लिखाया वो कितनों को जानते हैं और उनका नाम अगर यदि आपको पता हो आप list add कर लो जब यह list बन जाती है फिर आपका काम यह रहेगा कि आप रोज एक या दो बंदों को आप add करें और अपनी list बढ़ाते रहें यह list बढ़ाने का और बढ़ाने का काम जो है यह regular चलते रहना चाहिए यह आपका network जो है इसको हिएगे दिखेंगे मिलने के और जो बात करने के बात छेड़ने के जो तरीके हैं वो अलग-अलग होता है आप सही किसी को जानते नहीं और उसको सीधे ही जाके कहोगे मैंने ये बिजनस शुरू करा है तुम भी मेरे साथ करो तो वो सुनेगा नहीं वो आपको कहेगा पागल है भाग जा तो वो नहीं करना तरीक हैं सलीक हैं उसके और नेटवर्क बढ़ाने का जो एक तातपरिया ये होता है कि आपको रिक्रूट करना है आपको अपना नेटवर्क बढ़ाना है ये आपके दिमाग में हमेशा ही रहना चाहिए दूसरा स्किल जो है वो है इन्विटेशन का अब जब आपने नाम लिख लिए लोगों को मिले अब अगले स्टेप पर जाना ज़रूरी है लफ साब ये कहते हैं कि आप एक किसान एक फार्मर की तरह अपनी सोच बनाओ जो बीज बोता है जो फसल उगाता है और ये हर साल हर सीजन में ये आक्टिविटी चलती है या ये इंडस्ट्री या क्या है आप क्या कर रहे हो पर उसका भी एक तरीका है आपने इन्वाइट करना है उनको एक सेमिनार के लिए एक प्रेजेंटेशन के लिए और वो seminar या वो presentation जो है वो आपका senior जो है या उसका जो senior है वो देगा पर उसके पहले invitation कैसे देना है अब आपने ये इस तरीके का एक act करना है ये इस तरीके से आपने आपको दिखाना है कि आप बहुत busy हो आपके पास time नहीं है तो आपको quickly invite करना है लोग आपको पूछेंगे भई क्या है आपको वहाँ पर नहीं बताना है अपको सिर्व ये कहना है कि भई अगर आप extra पैसा कमाना चाहते हो या नया कोई काम शुरू करना चाहते हो जो आपके existing काम के साथ के साथ हो सकता है जो आपके existing काम को disturb नहीं अगर आप राजी हो तो आप मेरे इस पते पर इस समय आप आजाएं और भी लोग आने वाले हैं आप भी आजाएं और तब मैं जो senior है मेरे वह आपको यह opportunity बताएंगे अब वहां कहते हैं तो आपने समय और टाइम दे दिया वह ना कहते हैं आप धन्यवाद कहें और उनको move on करोगे next person को invite करने के लिए आपका काम यह होता है जब आप नए होते हो दंदे में आपने prospecting करनी है और invite करना है that's it और यह जो formula है यह सारा proven formula है इसमें कोई नया कुछ डुणने की या नया कुछ करने की कोई जगह नहीं है लोग करने की कोशिश करते हैं फेल होते हैं पर आपके जो senior होते हैं या उनके जो senior होते हैं वो देते हैं क्योंकि वो senior है वो professional है उन्होंने बहुत सारे presentation दिये हैं तो वो जो presentation देते हैं आपका काम है उनको ध्यान से सुनना और notes बनाना के वो क्या कहते हैं किस तरीके से कहते हैं और क्या नहीं कहते ठीक है बात को बहुत clear और क्लियर रखना है अब जो प्रेजेंटर है जो सीनियर है वो ये खुद की स्टोरी बताएगा और खुद की स्टोरी में पहले वो क्या था क्या अच्छा नहीं लगता था क्या दर्थ था लाइफ में और एक टाइम ऐसा आगया था जब वो बहुत परिशान था तब उसको आप ही के जैसे किसी ने इंट्रोड्यूस करा इस उपरचुनिटी को और इस उपरचुनिटी को देखते इनको लगा यह इन्हों ने लिया कि वह यह उपरचुनिटी या कमनी मेरे लिए है और तब से उन्होंने काम करना शुरू किया और वो जर्णी वहां से लेगे अब तक कैसे फ्रूटफुल रही इनके लिए उन्होंने क्या सीखा क्या लोगों से मिले क्या पैसा आना शुरू हुआ और इनके लाइफ में क्या-क्या फाइदे हुएं अब सीन यह होता है कि यह प्रेजेंटेशन भी बहुत शॉर्टन स्वीट होना चाहिए ताकि अगें जैसे लोगों के पास टाइम नहीं है तो शॉर्टन स्वीट होगा लोगों को समझाएगा कि अच्छा यहनोंने मुझे बुला है शॉर्टन स्वीट था कोई लंबी लचक कानी नहीं बता रहे तो लोगों का विश्वास बनना शुरू होगा अब जो इन्वाइट किया उसमें से मानलो 10% 20% हा कहते हैं तो आपने जो हा कहते हैं उनको पहले नेक्स टेप के और ले जाना है और बाकी की जो हैं उ जो थोड़ा सा देते हो तीसरा पांचवा जो स्टेप है साइनिंग अप होने के बाद आप उनको एक गेम प्लान होता है जिसमें उनको आप पूछोगे उनसे अंडरस्टैंडिंग लोगे वो क्या कमाना चाह रहें कितना कमाना चाह रहें वो कहेंगे जी मैं X amount कमाना चाह आते हो तो आप कितना समय दे सकते हो आपके रूटीन लाइफ में से कितना समय निगाल के इस काम के लिए कर सकते हो वो कहेंगा जी मैं एक गंड़ा दे सकता हूं अफ़ते के पांच गंड़े दे सकता हूं फिर उस समय से और उस पैसों के हिसाब से फिर आपको यह आएगा कि भाई मुझे क्या काम करना है एक clarity होगी अच्छा इस समय पे या पहले या बाद में आपको बड़े लड़ू नहीं दिखाने किसी को क्योंकि अगर आपने बड़े लड़ू दिखाया बड़े बड़ा कोई जासा बताया और थोड़े ही समय में और reality सामने आएगी कि ऐसा तो कुछ है नहीं तो वो बंदा तूट जाएगा वो तूटेगा वो चार और लोगों कहेगा सबसे ज्यादा नुफसान आपका होगा पर अगर वो बंदा रहा और उसने काम करना शुरू करा और वो अचीव करता गया छोटे-छोटे स्टेप तो एक विश्वास बन गया एक ट्रस्ट बन गया एक बिलीफ बन गई आपस में तो इसी तरीके से एक ट्रस्ट और बिलीफ से आपकी टीम बढ़ती रहेगी और आगे बढ़ेगी और सबसे जाला फाइदा आपको होगा उसके बाद छटे स्टेप में साब कहते हैं कि आप उनको हेल्प करो स्टार्ट करने के लिए तो एक स्टेप तो आपने ले लिया गेम प्लान समझाने में दूसरा स्टेप आप करोगे सब्सक् selliva उनकी इंविटेशंज में हेल्प करोगे उनकी मीटिंग करने में hè उनकी जो मीटिंग होगी उसमें आप क्रेजंटेशन दोगे अगर आप आप भी नए हो और आपके नीचे कोई नए मेंबर जान होरा है तो आप फिर अपने सीनियर को request करोगे कि भाई आप आओ और मेरी meetings में हमारी meetings में आप presentations दो आपका काम है एक guide के तोर पे काम करें success उनके हाथ में क्योंकि महनुत उन्होंने करनी है आपका काम है दिशा दिखाना direction देना और एक काम आपने बहुत इसमें करना है कि आप जितना जल्दी हो सके जितना जल्दी हो सके आप उनको independent बना दो कि वो prospecting करें वो networking करें और फिर वो presentations करें तो इससे होगा कि जब वो independent हो गए तो उतना burden आपसे कम हो गया तो शुरू में यह आपको support देना होगा देना पड़ेगा उनको भी support शायद लेना पड़ेगा पर आपकी कोशिश ही रहने चे कि जेतने जल्दी आपके जो junior है वो independent हो जाएगा लास्ट में साथवे step में साब कहते है कि events जो होती है company की events होती है annual events होती है quarterly होती है half yearly होती है country wise events होती है वो events आपने attend करनी है अब वो events में होता क्या है कि जो बड़े लोग है वो आते हैं वो अपनी company के अंदर की थोड़ी बहुत बातें share करते हैं बाहर से motivational speaker को hire किया हुआ होता है वो motivational speech देते हैं फिर जो पिछले meeting से लेकिए इस meeting तक जो लड़कों ने जो बंदों ने काम करा है जिनोंने growth करा rank achieve किया या business achieve किया उनकी appreciation होता है उनका सम्मान होता है उनको gift दी जाती है या trophy दी जाती है या reward दिया जाता है फिर वो भी अपनी जो story है थोड़ी बहुत वो बताते हैं इतने बड़ी audience के सामने तो वो audience में भी एक impression पढ़ता है वो audience को भी एक motivation मिलता है और उस audience में भी ये भावना जाती है कि किसी दिन मैं भी उस stage पे जा करके बात करूँगा और वो करने के लिए लड़के या बंदे या बंदियां जो है वो मैनत करते हैं अब साब का कहना है कि आपने एक भी event छोटी हो या बड़ी हो एक भी event मिस नहीं करनी है आपने events को निरंतर regularly attend करना है साब का एक मानना है कि जो events attend करते हैं वो बहुत successful होते हैं जो events miss करना शुरू करते हैं या नहीं जाते वो आगे नहीं बढ़ते है अगर आपको आगे बढ़ना है तो आप event को attend करें अब यह हो गई साथ skills और book almost समाप्त हो गई यहां पर अब book के बारे में जो दो-तीन बाते हैं जो मुझे एक तरफ अच्छी लगी एक तरफ अच्छी नहीं लगी जो अच्छी से लोग यह गलती करते हैं कि family और friends को पहले pitch करना शुरू करते हैं पहले ही बदाना शुरू करते हैं और होता क्या है कि वो करने वह बहुत बढ़िया दिये हैं साबने और जो tips दी भी है books में वह बहुत बढ़िया हैं तो overall मैं यह कहूंगा कि यह book अगर आप network marketing की journey शुरू करते हो या आपने शुरू ही करी है या आप एक level पर आगे भी हो तो यह book आपको buy करना और पढ़ना बहुत जरूरी है यह book आपको एक बहुत सही रास्ता दिखाएगी यह एक asset के काम आएगी आपको मैंने इस book का link नीचे दिया हुआ है अगर आप खरीदना चाह आते हो book तो नीचे की link आप यूज करें और इस book को buy करें it will be a great help to me और इसी के साथ once again मैं यह कहूंगा कि आप like करें वीडियो को comments लिखें चैनल को subscribe करें और share करें वीडियो या चैनल को और knowledge को and हम एक अच्छा बहतर network बनाए इसे के साथ मैं यह video समाप करता हूं धन्यवा थैंक यू शुब मंगल कामना बाय